नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूटिब चैनल पर जिसका नाम है What You Want वीडियो में बात करने वाले हैं Green Power यानि की Orient Green Power Company Limited के शेयर के बारे में दोस्तों आज के दिन कमपनी का 3rd quarter का result आनाउंस होने वाला है लेकिन इससे पहले ही इस शेयर में भारी गिरावट हमें देखने को मिल रही है आज भी इस शेयर में Lower Circuit बना हुआ है पिछले 5 दिनों की बात कर रहें तो पिछले 5 दिनों में भी 10 पर टिशिट की गिरावट इस शेयर ने दिखाई है वन मन्त में बहुत ही अच्छे रिटन इस शेयर में हमें देखने को मिलते हैं यानि कि एक महीने पहले 12 रुपे 70 पैसे प्राइस था अप्रॉक्सिमेट डबल प्राइस यहाँ पर एक महीने में इस शेयर ने बना कर दिया वहीं बात करें 6 मन्त की तो 6 मन्त में भी 50,5 परतिशत एक साल की बात करें तो 662 परतिशत और 5 साल की बात करें तो 97 परतिशत का पॉजिटिव रिटन देखने को मिलता है लेकिन अगर lifetime history की बात करें तो यहाँ पर हमें 50 परतिशुत का negative return देखने को मिलता है तो दोस्तों पिछले एक साल में share ने बहुत ही अच्छी rally दिखाई यानि कि एक 2 रुपे की उपर trend करने वाला share आज की समय 22-23 रुपे की उपर trend कर रहा है तो इस बीच बड़ी की रावट होना बिलकुल तै है अगर हम इनके year range की बात करें तो एक रुपे 80 पैसे से rally start होती है और 28 रुपे 45 पैसे का high हमें देखने को मिलता है तो दो possibility है पहला तो यह कि एक penny share है और penny share होने के नाते share में इस तरह की movement जो है operator activity की वज़े से देखने को मिलती रहती होंगी तो बहुत सारे लोग यहाँ पर माला माल हुए होंगे आप भी अगर उनमें से एक हैं तो जरूर कमेंट कीजेगा तो दीखे दोस्तों profit booking यहाँ पर सुभाविक है क्योंकि एक बहुत बड़ी update अभी कुछ दिन पहले निकली है company के बारे में और यह update इतनी बुरी है जिसकी वज़े से share holder को यहाँ पर profit booking करना पड़ रहा है माल को बेचना पड़ रहा है और साथ के साथ third quarter का result कैसा रहने वाला है और इससे पहले का result कैसा था वो भी हम यहाँ पर जरूर जान लेते हैं उससे पहले जानते हैं कि वो bad news कौन सी थी जिसकी वज़े से orient green power में इतनी बड़ी dumping इतनी बड़ी selling हमें देखने को मिल रही है दोस्तो 17 जनवरी को एक update आया जिसमें कहा गया कि शिरी राम ग्रूप in talk to exit orient green power plans to sell its diversified RE business for an enterprise value as part of its plan to exit non-finance businesses शिरी राम ग्रूप is in talks to with potential investor to sell its wind power company orient green power for an enterprise value of rupees 3000 करोड according to sources the company is initial status stages of conversation and deal could also include an unutilized land parcel of rupees 2000 acres तो company जो है यहाँ पर sell होने की कगार पर है शिरी राम ग्रूप अब इस company को exit करने वाले हैं और इतनी बड़ी update के बाद इतना बड़ा dumping यहाँ पर बिलकुल सभाविक था और अगर आप लोगों ने इसमें investment की है तो अगर आपको मौका मिलता है तो विलकुल से exit हो जाईए इस shares में क्योंकि ज़्यादा लालच करेंगे तो आप अपनी capital भी यहाँ पर गवा जाएंगे और साथ के सथ जितना profit कमाया है वो भी आप यहाँ पर खो सकते हैं आईए जानते हैं company के quarterly result के बारे में और third quarter का result जो की आज announce होने वाला है वो कैसा हमें देखने को मिल सकता है वो भी हम check out करते हैं तो दोस्तों company का quarterly result अगर हम देखें कि second quarter में company की sales 115 करोड की थी expenses 29 करोड और अगर operating profit की बात करें तो 86 करोड operating profit हमें देखने को मिल रहा था लेकिन यहाँ पर अगर आप देखें कि second quarter में एक अलग income यहाँ पर include की गई जो की other income कहलाती है 28 करोड की और other income add करने के बाद और सारे खर्चे निकालने के बाद company ने यहाँ पर net profit जो दिखाया व इसी net profit की वादसे इस share में भारी उच्छाल भारी तेजी और भारी rally हमें देखने को मिली और अब हमें इस share में downtrend देखने को मिल रहा है तो third quarter का result अगर इसी तरह का दुबारा आ जाता है दो दोस्तों इस share में definitely काफी अच्छी कासी rally हमें दुबारा देखने को मिल सकती है लेकिन अगर इसमें थोड़े से भी कम numbers अगर company शो करती है यानि कि loss या profit अगर इस second quarter के मुकाबले थोड़ा सा भी कम अगर हमें देखने को मिलता है तो बहुत बड़ी गिरावट यहाँ पर होने वाली है और बिलकुल alert रहना है अगर आप लोगों ने यहाँ पर investment किये क्य result रहे हैं अगर आप देखेंगे कि company हर एक quarter में आपको loss generate करती हुई ही नजर आई है कुछ एक quarter ही ऐसे हैं जिसमें company ने अच्छे खासे numbers हमें शो किये हों दिसंबर 2018 में 66 करोड का loss मार्च 2019 में 16 करोड का loss वहीं अगर बात करें दिसंबर 2019 में 38 करोड का loss जून 2020 में 15 करोड क loss तो इस तरह के data हमें यहां पर थोड़े विचलित जरूर करेंगे अगर हम यहां पर year on year basis पर देखें तो company ने पिछले साल 58 करोड का loss दिया था यह बात बिलकुल भी नहीं भूलनी है साथ के साथ अगर company की sales देखेंगे तो मार्च 2020 की मुकाबले मार्च 2020 में company की sales भी काफ भी नहीं लेना है profit booking जरूर कीजिएगा बिना profit booking अगर आप यहां पर बने रहेंगे तो बहुत बड़ा risk लेते हुए आप इस share में invested रहेंगे तो उम्मित करूँगा यह चोटी सी वीडियो आप पसंद आएगी और third quarter का result जो की अभी तक announce नहीं हुआ जैसे यह announce हो जाएग कर दो